गांव में होवे गाज खुड़का जूती मड़कण आली पैरों छिड़ेगी बहुआ में तकरार जब मैं हवा की तरिया लहरूं। सोने की गुट्ठी गले में हार डालूंगी, बावन गज का दामन पैर मटक चलूंगी, बावन गज का दामन पैर मटक चलूंगी। ओ घाली आख्या में शाही बिंदी माथे पे लाई, बहू सब कर दी गाम की फैल मैं बन ठन के जब आई। वो सारे देवर जेठा के मैं गई खटक खटक, गज का घूंघट काढ़ चाली मैं तो मटक मटक, गज का घूंघट काढ़ चाली मैं तो मटक मटक।
नमस्कार, मैं Kamal Sharma Kishor और आप देख रहे हैं दिल से with Kamal. आज मैं आया हूं उत्तर प्रदेश जिले के बागपत में कस्बा खेकड़ा में। आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये है महामना मालवीय डिग्री कॉलेज। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में पंडित मदन मोहन मालवीय के शिष्य स्वर्गीय पंडित डालचंद जी ने की थी और तब से बड़ी महत्ता है इसकी। खेकड़ा में आने का कारण यह है कि आज हम मिलने आए अपने दिल से with Kamal के तीसरे एपिसोड की मेहमान, बावन गज का दामन और ढेरों सारे हरियाणवी गाने गाने के लिए मशहूर renuka Panwar से मिलने के लिए। तो आइए करते हैं दिल से with Kamal में हमारी आज की मेहमान renuka Panwar से दिल की बात।
देवियों और सज्जनों, हमारी आज की मेहमान है गायिका renuka Panwar, जिनकी उम्र तो अभी कम है लेकिन इरादे बहुत बुलंद हैं। आप हरियाणवी गाने 52 गज का दामन से मशहूर हुई। इस गाने ने नए कीर्तिमान स्थापित किए। केवल आठ महीनों में 100 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने ये गाना देखा। ये तो केवल सिलसिला भर था, उनके अन्य गानों ने भी धमाल मचाया है। उनके गाने न केवल काफ़ी मशहूर हुए बल्कि सबके मन को भा भी रहे हैं। आप जितना अच्छा गाती हैं उससे कहीं ज़्यादा आपके व्यवहार, आपकी सादगी और आपकी मासूमियत सभी को पसंद आ रही है। आपका सरल स्वभाव हर किसी को आपके प्रति लुभा रहा है। यह आपका संघर्ष ही है जो एक छोटे से कस्बे से उठकर अपनी आवाज़ के दम पे अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए है। आप हर दिल अजीज हैं और संघर्ष से निकली एक मिसाल हैं। तो आइए स्वागत करते हैं और मुलाकात करते हैं गायिका renuka Panwar से।
ना कोई संघर्ष ना तकलीफ, क्या खाक मजा है जीने में। बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में।
क्या बात है।
तो आज ऐसी ही जोशीली आग के साथ हमारे साथ हैं renuka panwar. रेणुका जी, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम।
नमस्कार सभी को और आपका भी तहे दिल से शुक्रिया, आप टाइम निकाल कर यहाँ मेरा इंटरव्यू लेने आए हैं।
रेणुका, हमारा इंटरव्यू का नाम है दिल से with Kamal, तो ऐसी कोई डिप्लोमेटिक बात नहीं होगी, बिल्कुल दिल से सवाल किए जाएंगे और हम उम्मीद करेंगे कि आप दिल से ही उनके जवाब दें।
बिल्कुल।
तो दर्शकों, आइए शुरू करते हैं और प्रवेश करते हैं अपने पहले राउंड में कुछ अनकही। तो रेणुका, ये है पहला जो हमारा राउंड है वो है कुछ अनकही, यानी कि इसमें हम ऐसे सवाल लेंगे जो शायद अब तक हमारे दर्शक नहीं जानते और जिसके लिए खुद हम प्रेरित हुए हैं कि हम रेणुका से मिलते हैं।
हाँ जी।
तो रेणुका, आप सबसे पहले अपने परिवार के बारे में बताइए कि आपके परिवार में कौन-कौन लोग हैं।
परिवार में मम्मी पापा, दो बड़े भाई हैं, भाभी है एक, बड़े भाई की शादी हो चुकी है और भतीजे हैं दो छोटे-छोटे, तो और मैं हूँ, मैं सबसे छोटी हूँ घर में। मुझसे हाँ जी, भाई बड़े हैं।
दोनों भाई आपके बड़े हैं, तो भाइयों के क्या नाम है? बड़े वाले भाई?
बड़े भाई का नाम है विक्की पंवार, वैसे बा, बाहर विजय भी बुलाते हैं, दो नाम है उनके भी।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ,
और छोटे वाले भाई का नाम है सागर पंवार।
उनको बाहर, उनको घर में क्या बोला?
उनको घर बाहर सब सागर ही बुलाते हैं।
तो आपका भी है कोई ऐसा घर का नाम?
हाँ जी, सबको पता है क्योंकि मैंने काफ़ी इंटरव्यूज़ में बोला हुआ है कि मुझे घर पे शालू बुलाते हैं।
शालू।
हाँ जी।
तो ये तो आपके परिवार के बारे में बात हो गई। तो आपका जन्म जो हुआ है वो कहाँ, किस जगह?
अ, मैं आपको बता दूं, मेरी मम्मी जो है यहाँ की लड़की है।
खेकड़ा में आपका ननिहाल है।
हाँ जी, हाँ जी।
दर्शकों, मैं आपको फिर बता दूं, मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में भी कहा है कि हम हैं खेकड़ा में, और अभी जैसे रेणुका बता रही है कि ये आपका मतलब ननिहाल है।
जी, मैं यहीं पे ही पैदा हुई थी।
ओके, इसको बोलते हैं दादा का घर कौन से गांव में है?
वो कराना के पास एक गांव है तितरवाड़ा, वहाँ।
ओके ओके। बचपन कैसे बीता रेणुका? हम्म
बचपन नॉर्मल जैसे सब सबका बीतता है, एकदम नॉर्मल। लड़की स्कूल जाती है, स्कूल से घर आती है, खेलती है भाइयों के साथ, पड़ोस में बच्चों के साथ खेलती है। पर बचपन से ही अ, मतलब मेरा एक सपना था, जैसे हम सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं तो सब पूछते हैं कि अ, आप बड़े होके क्या बनोगे, आप क्या बनोगे।
हम्म
तो मैं हमेशा से ही यही कहती थी कि मुझे बड़े होके वो बनना है। इतना तो पता नहीं था कि सिंगर बनूंगी, पर ये पता था कि बड़े होकर वो बनना है कि लोग दूर से ही बोले कि ये renuka panwar है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये तो आपका रेणुका बचपन का हो गया। अब मुझे ब-, हम लोग जानना चाहते हैं कि ये आपकी स्कूलिंग कहाँ पे हुई, शुरू से बताइए, कहाँ कहाँ पे आपकी स्कूलिंग हुई?
जी। अ, सबसे पहले मैंने सुलभा गर्ल्स हाई स्कूल में टेंथ तक वहाँ पढ़ाई की थी। फिर उसके बाद इलेवेंथ और ट्वेल्थ मैंने विद्या निकेतन में की और अब मैं एमएम डिग्री कॉलेज में बीए कर रही हूँ।
बीए, तो कौन से ईयर में आप?
अभी मैं सेकेंड ईयर में हूँ।
आ, दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि इंटरव्यू एक तो हम ऐसे ही ले रहे हैं कि रेणुका इतनी पॉपुलर हो चुकी है, एक बड़ी अच्छी वजह है जो रेणुका ने हमें बोली कि मैंने भी अपनी एट्थ विद्यानिकेतन में की और उसके बाद मैंने मैम इंटर कॉलेज और फिर डिग्री, तो एक तरह से हम लोग स्कूल मेट भी हैं रेणुका।
अच्छा।
<laughs>
सबसे अच्छी बात यही है कि आप भी यहीं से हो और मैं भी यहीं से हूँ, तो वो सबसे अच्छी बात है।
बिल्कुल नहीं, बहुत अच्छा। तो ये आपकी पढ़ाई लिखाई यहाँ तक हो गई।
जी।
रेणुका, बचपन में शरारती थी आप?
बचपन में मैं शरारती, हाँ मैं खूब शरारती थी, पर मम्मी से बहुत डरती थी मैं बचपन में, क्योंकि मुझे मम्मी से बहुत डर लगता था। वो भी अच्छे के लिए ही डांटती थी, क्योंकि कोई मैं चीज़ गलत कर देती थी तो एक ये एक वो वाली चीज़ नहीं थी किसी का डर खौफ।
हाँ हाँ
आज के बच्चों में अगर आप खड़े करके ऐसे डांट दो, वो कुछ भी नहीं मानते।
बिल्कुल। मैं जानना चाहता हूँ जो आपकी स्कूलिंग हुई है वहां पे आप किस तरह के मतलब हॉबीज क्या क्या थी आपकी स्कूल में, क्योंकि हर स्कूल में कल्चर प्रोग्राम ये इस तरह के होते हैं, आपकी कहाँ?
हम्म। बिल्कुल, मेरी सबसे फेवरेट चीज़ वही होती थी जब मुझे पता लगता था कि 15 अगस्त आने वाली है, 26 जनवरी आने वाली है, तो मुझे ये होता था सुलभा गर्ल्स हाई स्कूल में प्रैक्टिस चल जाती थी एक महीने पहले ही।
हम्म हम्म।
तो जो भी पीरियड्स होते थे उसमें क्लास में कि अभी इसका पीरियड है, अभी इसका पीरियड है, तो जब कोई पढ़ाई वाला पीरियड आता था तो मैं बोलती थी अब मेरा प्रैक्टिस का टाइम हो गया, मैं जाती हूँ।
क्लास में रिहर्सल वगैरह, हाँ।
<laughs> तो मैं बहुत मज़ा आता था कि अब पढ़ाई करने को नहीं मिलेगी, अब हम डांस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे।
एक हमारे यहाँ अक्सर बोलते हैं कि भाई परिवार में से ना ये गुण इसमें से आया है। आपको क्या लगता है कि आपके परिवार में कोई था जिसको गाने का शौक हो, जिसको देख के सुन के, या आपके मन में कैसे गाने की इच्छा कैसे हुई?
हाँ जी। आ, मम्मी बोलती है मेरी कि मेरी नानी जब उनकी डेथ हुई थी तो वो 15 दिन पहले मम्मी को बोल के गई थी कि या तो मैं देवती बन के आऊँगी या फिर मैं पोती बन के आऊँगी।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। अरे वाह।
तो मामा को तो हुई नहीं थी लड़की, उससे पहले जब मम-, मम्मी को ये बोल के नानी गुजरी थी तो उसके एक महीने बाद ही मैं
तो रेणुका के जी माध्यम से हम रेणुका की जी नानी जी को <laughs> नमस्ते करते हैं।
<laughs> और मम्मी कहते भी हैं कि मेरा इतना हिस्सा और कभी-कभी मुंह भी नानी से मिलता है।
अच्छा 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 अच्छा। तो मतलब ये आपको किसी को तो नानी की आदतें विरासत में मिलती हैं, आपको नानी विरासत में मिली है।
<laughs> उनको बहुत शौक था, उनको पड़ोस में भी सब बुलाने आते थे, उनको डांस का, उनको सिंगिंग का, हर चीज़ का बहुत बहुत शौक था।
हाँ हाँ। तो आप ये स्कूल में मतलब जो गानों की, गाने सुनने की, मतलब गाना गाने की जो आपको आदत लगी या धीरे धीरे आया, कैसे मतलब किसके गाने सुनते थे आप, कैसे मतलब पड़ी ये आदत?
आ, मेरी फ्रेंड्स थी स्कूल में, निधि, आ, उसको ऐसे बेंच पे वो ढोलक बजाती थी, ताल देती थी और मैं गाती थी, तो हमारी दोनों की जोड़ी फेमस थी सुलभा गर्ल्स हाई स्कूल में।
हाँ हाँ। ओके। हाँ।
तो जब भी कोई कुछ फंक्शन होता है स्कूल में तो हम दोनों को बुलाती मैडम कि रेणुका और निधि गाएंगी।
हम्म हम्म।
तो हमारा वहीं से मतलब ऐसा था, सबको पूरे स्कूल में पता था कि हाँ रेणुका और निधि की जोड़ी फेमस है।
और सबको पता था कि मैं सिंगिंग करती हूँ। तो वहीं से ही एक चीज़ हो गई थी जब मैडम बोलने लगी कि मुझे भी नहीं पता था कि मैं अच्छा गा सकती हूँ। फिर मैं धीरे धीरे मुझे पता चला कि हाँ मैं गाने लगती हूँ। फिर मैंने श्रेया घोषाल मैम को फॉलो किया। मैं अभी भी मेरी फेवरेट सिंगर हैं वो, और अरिजीत सर मेरे फेवरेट हैं, जुबिन नौटियाल सर मेरे फेवरेट हैं, तो मैं अभी उन्हीं के ही गाने सुनती हूँ।
ओके ओके। तो रेणुका, निधि को याद करते हैं और निधि के लिए कौन सा गाना गाएंगे आप अपनी दोस्ती याद करने के लिए? एक गाना हमारे दर्शकों को।
आ, जो हम साथ में गाते थे स्कूल में, मैं वही गाना सुना देती हूँ।
हम्म हम्म।
जे मैनू यार ना मिले ते मर जावां, जे मैनू प्यार ना मिले, जे मैनू यार ना मिले ते मर जावां।
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। रेणुका, ये चलो हो गया क्योंकि I almost हर बच्चा, हर स्टूडेंट करता है, कोई प्रोग्राम करता है, कोई कुछ इस तरह की एक्टिविटी करता है। तो आपने अपने स्कूलिंग के बारे में बताया, अब हम आते हैं उस मोड़ पे, ये कैसे हुआ कि भाई जो आपकी हॉबी है, शौक है, इसको प्रोफेशनल में बदला जाए, क्योंकि ये मेरे ख्याल से आपकी कहानी का सबसे महत्वपूर्ण मोड़ है, तो ये हमारे दर्शक जरूर जानना चाहेंगे।
अ, मुझे इस लाइन में आगे लेके मेरे बड़े भाई गए हैं और आज तक भी मेरे साथ हैं।
अ, जिनका नाम विक्की।
विक्की पवार है, हाँ जी।
हाँ हाँ।
तो उनके फ्रेंड थे प्रदीप सोनू भाई, जिन्होंने मुझे पहला मौका दिया था गाने का।
हम्म हम्म। अच्छा, ये कब की बात है?
ये तीन साल पहले की बात।
तीन साल पहले।
हाँ जी।
हाँ हाँ।
फिर उनके उनके ज़रिए मैंने एक हिंदी सॉन्ग गाया जिसका नाम था खुदा की इनायत। तो वो सॉन्ग बहुत हिट हुआ टिकटॉक पे, पर उस सॉन्ग से मुझे इतना नाम नहीं मिल पाया।
हम्म हम्म।
बस ये था कि हाँ सॉन्ग सबने सुन रखा है। अगर मैं आज भी किसी को बोलती हूँ कि आज भी अगर वो सॉन्ग सुनाती हूँ तो सब बोलते हैं कि आपने गाया है, क्योंकि वो हिंदी सॉन्ग था, किसी को पता नहीं है कि वो मैंने गाया था।
हम्म। नहीं, वो गाना एक्चुअली में भी आपने नहीं गाया था?
हाँ जी, वो मैंने ही गाया था।
नहीं, मुझे भी आज तक नहीं पता। अरे वाह, तो पहले दो लाइन हो जाए फिर बात करेंगे। खुदा की इनायत, बहुत अच्छे, प्लीज दो लाइन।
जी। हम्म, खुदा की इनायत है हमें जो मिलाया है, दिया प्यार वाला ये दिल में जलाया है, है तू सांसों में आँखों में मेरे यार, खुद से ज़्यादा तुझे करती हूँ प्यार।
वाह, बहुत अच्छे रेणुका। तो इस गाने तक पहुंचने की कहानी कैसी थी आपकी? आपने बताया भाई आपको लेके गए।
हम्म, जी। अ, ये गाना किसी और सिंगर को गाना था, उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी।
ओके
फिर उस दिन अर्जेंट में मुझे बुलाया उन्होंने, क्यों उन्होंने सोचा होगा कि किसको किससे गाए।
ओके।
फिर भाई ने उनसे बात कर रखी थी कि अगर आपके पास कुछ कुछ ऐसा हो काम सिंगिंग के लिए तो आप बताना, मेरी सिस्टर सिंगिंग करती है।
हम्म। तो ये गाना किसके लिए था? मतलब कहाँ पे जाना था ये गाना? यूट्यूब पे आना था या यूट्यूब?
हाँ जी, यूट्यूब पे ही आया था ये गाना और हरियाणा में पहली बार कोई हिंदी गाना हिट हुआ था, जिन्होंने बनाया था तरुण भाई ने बनाया था और उनके साथ ही मैंने ड्यूट में गाया था।
ओके ओके। हम्म।
उन्होंने खुद बोला था कि हिंदी गाने चलते नहीं हैं, अगर ये एक मिलियन भी चला जाएगा ना तो मुझे खुशी होगी।
हाँ हाँ हाँ।
और वो एक आज वो तीन सौ मिलियन जा चुका है।
बिल्कुल। तो ये आपका हरियाणा इंडस्ट्री में एज ए हिंदी सिंगर पदार्पण था।
जी, फिर उसके बाद एक हिंदी गाना हिट होने के बाद जब मैं दोबारा, क्योंकि मुझे हरियाणवी आती नहीं थी, तो जब मैं जा जाने लगी सब बोलते थे कि रेणुका हरियाणवी गानी पड़ेगी।
हम्म हम्म। बिल्कुल जाहिर सी बात है।
मुझे हरियाणवी गाने में प्रॉब्लम होती थी, बोलते थे कि आप नहीं गा सकते तो सॉरी हम आपसे नहीं करवा सकते, आपसे गाई नहीं जा रही।
हाँ हाँ।
तो तीन साल पहले मैं पहले मैंने गाना गाया था, पर सिंगिंग करते हुए मुझे दो साल हुए हैं, क्योंकि एक साल मैंने बीच में गैप लिया था, क्योंकि मुझे हरियाणवी नहीं आती थी, इस करके मुझसे कोई गाने नहीं करा रहा था, क्योंकि सबको हरियाणवी गाने चाहिए थे।
ओके। हम्म हम्म।
अब बोलते हैं कि एक बार तुक्का लग जाता है, बार बार नहीं लगता।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने कहा ऐसा नहीं होता, पर अब ठीक है। फिर मैंने धीरे धीरे हरियाणवी सीखी और आज मैंने
तो किसने आपका किसने आपका मार्गदर्शन किया हिंदी हरियाणवी सीखने?
तरुण भाई ने ही मुझसे हरियाणवी गवाए थे,
नहीं सिखाई किसने? आपने कहा ना एक साल का टाइम लिया मैंने, मतलब ऐसे ही बस।
सिखाई नहीं नहीं नहीं, आती गई धीरे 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 धीरे, मतलब जो चीज़ क्लियर नहीं हो पा रही थी वो क्लियर होने लगी धीरे धीरे धीरे।
हम्म हम्म।
कुछ ऐसे भी गाने हैं जो मैं अब खुद सुनती हूँ, मैंने मैं सोचती हूँ ये मैंने गाया है।
अच्छा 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 अच्छा।
तो ऐसे धीरे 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 साफ
तो फिर धीरे धीरे आपका पदार्पण हो गया हरियाणा इंडस्ट्री में।
जी। अब तो इतना इतना ज़्यादा हो चुका है कि मैं आपको भी सिखा सकती हूँ कि
अरे <laughs> अब हमें बताइए बावन गज के दामन की कहानी क्या है?
बावन गज के दामन की आ, मैंने आपको बताया कि धीरे धीरे हमारे कॉन्टैक्ट्स बढ़ने गए, बढ़ते गए।
हम्म हम्म।
भाई हर हर मतलब ऐसे होता है ना कि अपनी जान पहचान बढ़ा लेना। मैं तो कभी किसी से बात नहीं करती, हमेशा भाई ही मेरे साथ जाते हैं, भाई ही बात करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने आज तक कभी किसी से बात नहीं की। तो ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ते गए। फिर उसके बाद, उससे पहले एक जो नाम हुआ था कि यहाँ हरियाणा में कोई सिंगर है, वो हुआ था ऊंची हवेली से।
ऊंची हवेली।
ऊंची हवेली एक गाना था, संजीव वेदवान सर ने वो गाना करवाया था। तो वो वो बहुत उससे पता चला कि हाँ renuka panwar कोई सिंगर है। उसमें मेरी असली मतलब पहचान हुई थी कि थोड़ी बहुत इंडस्ट्री में भी ऐसा हुआ था कि हाँ renuka panwar कोई नई सिंगर आई है हरियाणवी इंडस्ट्री में।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद धीरे धीरे ऐसे बढ़ते गए। फिर हमें आपने गाना सुना होगा gajban pani ne chali, जो उन उनके लिरिसिस्ट हैं मुकेश जाजी भाई, उनसे हमारी जान पहचान।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो जैसे मैं उनसे मिली पहली बार, उन्होंने मुझे बुलाया, तो ऐसे धीरे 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 हम गाने करते गए करते गए। मैंने बहुत गाने किए स्ट्रगल टाइम में।
हम्म हम्म।
फिर कहीं अभी आपने जब बताया कि बावन गज के दामन की बारी आई, तो उस टाइम उस टाइम तक हम बहुत ज़्यादा घुल मिल चुके थे मुकेश जाजी भाई और मैं।
मतलब एक तरह से क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन या अंडरस्टैंडिंग आपस में हो चुका था।
बहुत बहुत अच्छा हो गया था। फिर उस दिन मुकेश जाजी भाई ने बोला कि आज कोई हिट सा गाना करते हैं।
अच्छा।
मैंने कहा ऐसे तो कह के थोड़ी ना हिट होता है।
<laughs>
हम उनके स्टूडियो में एक वो है कि वहाँ पे रात को ही रिकॉर्डिंग होती है, लाइट की थोड़ी प्रॉब्लम है उस टाइम पे थी, अब तो अब ठीक हो गई है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
तो रात को रिकॉर्डिंग हुई, हम पहुँचे 7 बजे स्टूडियो में, सोनीपत में स्टूडियो है।
शाम को।
हाँ जी, शाम को।
हम्म हम्म।
हमने शुरू किया गाना, तो जैसे भाई ने लिखा, हमने मैंने गाया पूरा, फिर इसकी हाँ, कंपोज़िशन कुछ और थी।
ओके, मतलब जो ओरिजिनल हमने सुनी है वो नहीं थी, कुछ और थी।
हाँ, वो नहीं थी, कुछ और थी।
हम्म हम्म।
वो गा दी मैंने पूरी, मुकेश जाजी भाई ने सुनी तो बोले नहीं, नहीं, अच्छी नहीं है, चेंज करो इसको।
हाँ हाँ। अच्छा।
मैंने उन्होंने पूरा मेरे आँखों के सामने ऐसे डिलीट कर दिया।
अच्छा, पूरा का पूरा मेहनत।
मैंने कर पूरा डिलीट कर दिया।
और सात बजे आपने शुरू किया होगा तो I think देर रात होनी शुरू हो गई होगी जब इतनी मेहनत की।
हाँ जी, हाँ जी, 10 10-11 बज गए थे।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
मतलब ये नहीं कि मुझे गाने में टाइम लगता है, मतलब वहाँ पे थोड़ी हाँ।
हाँ हाँ। नहीं, वो पूरा एक कोई गाना अरेंज करने में म्यूजिक डायरेक्टर सब कुछ करते हैं इस तरह से।
बिल्कुल, बिल्कुल।
फिर उसके बाद?
फिर उसके बाद दोबारा गाया, दोबारा से नई कंपोज़िशन बनाई, 52 ये जो अभी फ़िलहाल में सुन रहे हो आप।
हाँ हाँ। हाँ। तो ये जो गाना है ये ऑन the spot बनाई गई है इसकी जो कंपोजिशन है कि चलो वो तो नहीं चला ये।
हाँ जी। हुँ, हुँ, हुँ।
तो अगर आपको ये लगता है कि कुछ काम रात के मतलब जब सारी दुनिया सोती है आप मेहनत करो हो जाता है, उसका परिणाम I think बावन गज का दामन है,
सुबह 7 बजे घर गई थी मैं अपने।
गाने की पूरी रात रिकॉर्डिंग करके।
पूरे नहीं हर अ, सारे गाने रात को ही होते।
अधिकतर गाने रात में ही, हाँ हाँ हाँ। तो लेकिन ये तो, और फिर इसके बाद कितना इंतजार किया रिकॉर्डिंग के बाद रिलीज होने तक, क्योंकि होता है ना अरे हमने इतना अच्छा गाना बनाया है तो कब।
मैं आपको बता दूँ मेरे लिए मतलब एक ऐसी एक्साइटमेंट वाली बात नहीं थी क्योंकि हाँ, नॉर्मल गाना था।
अच्छा, नॉर्मल गाना था वो। हम्म हम्म।
पर गाना नॉर्मल से एक होता है ना कि अच्छा वाला गाना, क्योंकि मैंने बहुत ऐसे जब भी मैं रिकॉर्ड करती हूँ तो मेरे मन में आता है कि आज ये वाला गाना अच्छा किया है, आज 3 में से आज एक अच्छा हुआ है।
हम्म हम्म। हाँ।
तो ये वही वाली बात थी कि ये अच्छा वाला गाना था, पर मुझे इतना नहीं पता था कि इतना अच्छा वाला गाना बन जाएगा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
उसके बाद ये रिलीज़ हुआ, इसमें फीचरिंग की थी प्रांजल दहिया दीदी ने और साहिल संधू भाई ने डायरेक्ट किया था और आपको पता ही है मुकेश जाजी भाई ने तो लिखा था और अमन जाजी भाई ने इसमें म्यूज़िक जो बनाया था वो मुकेश जाजी भाई के भतीजे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। म्यूजिक, ओके ओके। अच्छा, भतीजे हैं उनके,
हाँ जी, उन्होंने म्यूज़िक बनाया था और वो उन्होंने ही गाने में मॉडलिंग की थी साथ।
जो एक्टर थे, लीड एक्टर थे।
हाँ जी, वो एक्टर वही हैं जिन्होंने म्यूज़िक किया था।
चलो इस गाने के माध्यम से हम शुभकामनाएं देते हैं पूरी टीम को, क्योंकि जो आपकी मेहनत है वो सारी दुनिया ने देखी है और एक तरह से आपके माध्यम से खेकड़ा को या हम सबको renuka panwar जो मिली है। रेणुका, अब मेरा जो आपसे सवाल है, क्योंकि हम जो हमारा कार्यक्रम है ये दिल से, क्योंकि आपकी जर्नी उसके बाद बावन गज का दामन I think किसी से छुपी नहीं है, सारी कहानी लोगों को पता है। पर अब हम आते हैं renuka panwar पे, ठीक है। रेणुका, आपने सिंगिंग की, डांस आप कितना अच्छा करती हैं, बहुत लोगों ने आपकी तारीफ की होगी, और खुद क्योंकि आप कोई कसर नहीं छोड़ती जो हीरोइन रहती हैं उनको टक्कर देने में। दूसरा, मैंने एक वीडियो आपकी देखी, आपने गाने भी लिखे हैं I think.
हाँ जी।
हाँ,
तो डांस, गाने और आवाज आपकी अच्छी है, तो ये तीनों तो आपके शौक रहे होंगे। इसके अलावा और कोई शौक था आपका जो बचपन से आप कैरी करते आ रहे हैं कि इसके अलावा और और कौन से शौक रहे हैं आपके?
आ, मुझे पेंटिंग करनी बहुत पसंद है।
पेंटिंग करनी, अरे वाह।
हाँ जी। और एक्टिंग एक्टिंग तो मैं करती रहती हूँ Instagram पे, एक्टिंग का भी शौक है मुझे बस। और सिंगिंग और डांसिंग तो आपको पता ही है।
नहीं नहीं, बहुत अच्छे। हर व्यक्ति या हर लड़की कहीं क्या होता है ना, हम जब बच्चे छोटे होते हैं तो हम एक सबको एक आइडल रहता है हम सबके दिमाग में, जिसको हम देख के पलते हैं, बढ़ते हैं अपनी जगह। आपके जीवन में कौन ऐसे आइडल रहे हैं?
मैंने बताया था आपको श्रेया घोषाल मैम। हाँ जी।
श्रेया घोषाल जी, जिनको आप देखते।
बिल्कुल।
तो श्रेया जी, आपकी एक शिष्या ने एकलव्य बन के, I think मुलाकात आपकी नहीं हुई होगी अभी श्रेया जी से।
नहीं नहीं, हो जाएगी, भगवान करे जल्दी।
हाँ नहीं, हम उम्मीद करेंगे बिल्कुल। रेणुका, अब बात करते हैं हम आपकी कुछ पसंद नापसंद की, क्योंकि आदमी का व्यक्तित्व काफी दिखता है कि उनकी पसंद नापसंद कैसे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यह बताइए, आप भगवान को मानते हैं?
हाँ जी बिल्कुल।
बिल्कुल मानते हैं। किस, कौन से रूप को आप सबसे ज्यादा मानती हैं? भगवान के इतने सारे रूप हमारे चारों तरफ हैं, आप किन के आराध्य कौन हैं, आप किन को मानते हैं?
मैं सभी को मानती हूँ वैसे तो, माता रानी और मैं वैसे सबसे ज़्यादा अगर कोई मतलब मुसीबत आती है तो हमेशा बजरंगबली को याद करती हूँ।
हाँ। <laughs> तो बजरंगबली। लड़की हैं आप, और हमारे जो समाज है यहाँ पे कहीं ना कहीं ना लड़कियों को कुछ व्रत, कभी व्रत रखा है आपने कोई?
अब पहले रखे हैं बट अब इस लाइन में आने के बाद क्योंकि मुझे बाहर जाना पड़ता है अभी नवरात्रे
तो नहीं, बाहर जाना नहीं, लेकिन वैसे कौन से व्रत रखते थे? नवरात्र रखे आपने?
नवरात्रे में कभी कभी मतलब रख लेती हूँ।
पहला और आखिरी।
नहीं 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 अब इस बार तो मैंने वो भी नहीं रखा क्योंकि मुझे मुंबई जाना पड़ा था और मुंबई में आपको फल फ्रूट तो दूर की बात है, आपको हाँ रोटी सब्जी मिलनी बहुत मुश्किल होती है क्योंकि मैं नॉनवेज नहीं खाती।
<laughs> हाँ हाँ। नहीं, अगर आप ट्रैवल करें तो बहुत मुश्किल होता है व्रत करना। नहीं तो कौन कौन से मतलब व्रत रखे हैं?
मैं बचपन से आ, मैं कोई भी व्रत रखूँ ना रखूँ, मैं बचपन से एक व्रत आज तक भी ज़रूर रखती हूँ, वो है जन्माष्टमी।
कौन सा? जन्माष्टमी, बहुत बढ़िया। बांके बिहारी ने आपकी नैया पार लगा दी रेणुका। ये हो गया हमारा। अब फेवरेट कलर कोई?
फेवरेट कलर वही फेवरेट कलर है जो मुझ पर अच्छा लग जाता है।
अरे यानी सब है।
<laughs> जो अच्छा लग जाए वही फेवरेट है, जो अच्छा नहीं लगा वो नहीं है।
हाँ, अगर आपसे अमूमन हर कोई कोशिश करता है, वैसे तो आप आजकल जब से लोग आपकी वीडियो देखने लगे हैं, हम हर तरह की ड्रेस में आई हैं। आपने हरियाणवी ड्रेस भी पहनी है, वेस्टर्न भी पहनी है। आपकी फेवरेट ड्रेस कौन सी है?
हम्म, मेरी फेवरेट ड्रेस
जिसमें मतलब आपको अच्छा या कोई भी चाहता है, जब आपसे कहा जाए कि भाई तैयार होके आओ, तो आप कौन सी ऐसी ड्रेस पहनना चाहोगे कि मेरी फेवरेट है?
वो उस हिसाब से कि कहाँ जाना है, किस हिसाब से जाना है।
हाँ हाँ, अच्छा।
अगर कोई पार्टी वगैरह हो, मतलब सब लड़कियाँ आई हो तो जीन्स।
हम्म हम्म। जीन्स वगैरह।
हाँ, अगर कहीं फंक्शन हो, कहीं जाना हो तो अच्छे अच्छे फ्रॉक सूट, ये सब।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपने हमें सिंगर्स के बारे में बताया जो आपके फेवरेट हैं। फिल्में देखती हैं आप?
हाँ जी, खूब।
खूब, क्या बात है। फेवरेट फिल्म कौन सी है आपकी?
फेवरेट फिल्म मेरी आज अगर मैं आपको बताऊँ, मुझे मैजिक मूवी बहुत पसंद है। कोई भी हो, कोई भी कहीं की भी मैजिक मूवी।
हम्म हम्म हम्म। तो फेवरेट मूवी कौन सी जो बहुत बार देखी हो आपने?
फिर हेरा फेरी तो मुझे बहुत पसंद है।
फिर हेरा फेरी, मतलब हल्की फुल्की हा हा ही ही, है ना?
हाँ जी, वो हाँ, मैजिक मूवी तो नहीं है पर मेरी फेवरेट है वो।
<laughs> फेवरेट एक्टर आपके?
Favourite actor Akshay Kumar.
Akshay Kumar.
हाँ जी।
और एक्ट्रेस?
एक्ट्रेस श्रद्धा कपूर और माधुरी दीक्षित मैम।
श्रद्धा कपूर और माधुरी दीक्षित, बहुत अच्छे। ये तो हमारी बात हो गई।
गोविंदा सर भी अच्छे लगते हैं।
गोविंदा, गोविंदा तो ऑल टाइम I think, अगर आप हल्की फुल्की फिल्में देखना पसंद करते हो तो।
<laughs> मैं उनसे काफ़ी बार मिल चुकी हूँ। अभी मुंबई गई थी, अभी भी मिल के आई थी उनसे।
हाँ हाँ।
बहुत अच्छे हैं और वो बहुत बहुत ज़्यादा मतलब बहुत प्यार करते हैं मुझसे एकदम।
हाँ हाँ।
अगर आप मुझसे उनसे पूछोगे ना कि रेणुका के, मतलब वो वो कहते हैं कि रेणुका माता का नाम होता है।
हाँ, अच्छा।
हाँ जी, एक मंदिर भी है रेणुका नाम से, तो बहुत पूजते हैं लोग।
हम्म हम्म।
तो हमेशा बोलते हैं कि आपके नाम पर ही मैं बहुत मतलब ऐसे हो गया था कि जब आपने मुझे पहली बार बताया था कि मेरा नाम रेणुका है तो मैं बहुत खुश हुआ था आपका नाम सुन के।
हाँ हाँ। तो कोई भी एक फेवरेट गाना आपका?
अम, मेरी यही प्रॉब्लम है, जो भी जो भी नया सुन लेती हूँ वही फेवरेट हो जाता है मेरा।
तो चलिए फेवरेट सेगमेंट के लिए एक गाना जिसकी दो लाइन आप हमारे दर्शकों को सुनाना चाहेंगे, आपका फेवरेट गाना।
मैं जान ये वार दूं, हर जीत भी हार दूं, कीमत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूं, सारी हदें मेरी अब मैंने तोड़ दी, देकर मुझे पता, आवारगी बन गए, हाँ हंसी बन गए, हाँ नमी बन गए, तुम मेरे आसमां मेरी ज़मीं बन गए।
बहुत खूबसूरत रेणुका, बहुत अच्छे। अब थोड़ा घर के सवाल पूछते हैं। घर का खाना पसंद है आपको?
घर का ही खाना पसंद है।
ओहो, तो सबसे फेवरेट बताइए कौन सा है आपका?
अब मैं सबसे फेवरेट मुझे चावल बहुत पसंद है, किसी के साथ भी दे दो, कढ़ी चावल, दाल चावल, राजमा चावल, छोले चावल, चावल तो होने चाहिए बस।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। तो रेणुका, अब ना आप ट्रैवल काफी करते हो, कभी सोनीपत, हरियाणा, मुंबई, ऐसे में फिर आप क्या करते हो, घर से लेके जाते हो या बाहर से ही कहीं खाना पसंद?
हाँ जी। घर से लेके जाते हैं।
पर खा नहीं पाते क्योंकि मुझे घर का, घर में गरम-गरम रोटी वो ये चीज़ें, फिर मम्मी वो बांध के देती हैं तो स- अ, सूखी-सूखी हो जाती है, पर मम्मी देती ज़रूर है।
ओके, वो मजा, वो, हाँ हाँ,
और जब मैं बचा के लेके आती हूँ तो मम्मी हमेशा डांटती है कि आज भी बचा के लेके आई होगी पक्का।
चटोरी रही हैं आप खाने पीने की। तो बाहर कौन सी ऐसी चीज, बाहर इतनी सारी वैरायटी।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी मुझे मेरी सारी जो भी मेरे अ, पसंद थी वो सब ख़त्म हो चुकी है, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं रहा किसी भी चीज़ में। मैं चाउमीन बहुत खाती थी और मैगी तो मैं अभी भी खाती हूँ, मैगी मैं मैगी नहीं छोड़ी मैंने।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ। अक्सर बच्चों को ये शिकायत रहती है कि उनकी मम्मी मना करती है कि मैगी मत खाओ, मैगी मत खाओ, तो बच्चों आपकी सपोर्ट में रेणुका है, ये मैगी बहुत अच्छी तरीके से है ना, बनाते भी हो आप?
हम्म, कल ही खाई थी मैंने तो।
तो बनाते भी हो या मम्मी?
बना मुझसे अच्छी कोई नहीं बनाता घर में।
अच्छा, पर अब मैं जानना चाहता हूं, आपको किसी चीज से डर लगता है रेणुका को? डर होता है ना सबके दिमाग में, कोई ना कोई बैठा रहता है, आपको किसी चीज का डर है?
हाँ, मेरी एक गंदी आदत है कि रात को अगर रात को ही देखती हूँ भूत की मूवी, और फिर जब सब सो जाते हैं ना वॉशरूम करने जाती हूँ तो डर डर के जाती हूँ।
अच्छा।
<laughs> मन करता है मम्मी को उठा लूँ। बचपन में तो मैं ऐसे बहुत करती थी कि मम्मी को, मम्मी सोई रहती थी, मैंने कहा मम्मी मम्मी, मम्मी बोलती थी क्या है, मम्मी मैं वॉशरूम जा रही हूँ एक बार आप ना देखते रहना।
हाँ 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 हाँ।
मम्मी बोलती ठीक है यही हूँ मैं तुझा।
लेकिन भूत की मूवी देखना भी नहीं छोड़ा फिर, है ना, कि डर लगता है तो वो।
नहीं, अच्छी लगती है मुझे देखना।
हाँ हाँ। इसी से संबंधित एक अगला सवाल है, जैसे हर आदमी को ना अपनी स्ट्रेंथ पता होता है, हर आदमी को अपनी कमजोरी पता होता है। आपको लगता है कि भगवान ने आप में कुछ कमी बनाई है?
हम्म, मुझ में ये कमी है, एक तो मुझे अ, अगर कोई चीज़ होती है, मतलब किसी से ऐसा होना है कि अ, लड़ाई हो गई है और कुछ बोलना है, तो वो चीज़ मतलब मुझे बोली नहीं जाती।
हम्म।
पहले सोच लेती हूँ मन में मैं।
अच्छा, नहीं बोली जाती आपको, अपने मन में रखते हो आप?
हाँ जी, पहले मैं सोच लेती हूँ कि ये मुझे ये ये बोलना है और मैं ऐसे ऐसे बोलूँगी उसको कि तूने ऐसे ऐसे कैसे किया, मतलब फ्रेंड्स में ही जब सामने बात होती है तो मैं ऐसे चुप रहती हूँ, मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं।
हाँ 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 हाँ।
<laughs>
तो मतलब जिनको नहीं सुना पाती उनका ये थोड़ा मलाल रहता है। आपको लगता है कि कई बार हमें बोल देना चाहिए अगर जो हमारे दिमाग में।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
सपोज कोई लड़की है, स्टडी कर रही है, अच्छी है, या कोई भी है, किसी भी फील्ड में उसके ड्रीम है, है ना, परेशानी आएंगी आपके दिन, उसमें भी काफी आया होगा ऐसा मोमेंट जब आप काफी अपसेट हुए होंगे, काफी घबराए होंगे कि अब कुछ नहीं होने वाला।
हम्म हम्म। जी।
तो ऐसी लड़कियों को आप क्या कहना चाहेंगे जो अपने ड्रीम पूरा करना चाहते हैं?
बस यही है कि हार नहीं माननी चाहिए कभी भी।
हम्म,
अगर आप एक बार हारते हो, दो बार, तीन बार, चार बार, बस अब मन में ये एक उम्मीद रखनी चाहिए कि नहीं नहीं होगा, ज़रूर होगा, कभी ना कभी तो होगा।
हम्म।
बस मैं हमेशा यही कहती हूँ कि अगर जैसे कभी भी ये कुछ होता है तो मैं भगवान से हमेशा यही कहती हूँ कि या तो आपने मुझे इस लाइन में भेजना नहीं था, अगर भेजा है तो उस मुकाम पे पहुँचाना आपके हाथ में है।
बहुत अच्छे दर्शकों, और आया हमें पूरी उम्मीद है कि आपको रेणुका की इन बातों ने जरूर प्रभावित किया होगा। और अब इसके साथ हम अगले सेगमेंट में जनता जानना चाहती है में प्रवेश कर रहे हैं।
दर्शकों, हम आ गए हैं अपने दूसरे राउंड में, जनता जानना चाहती है। रेणुका जी, जब आपसे इंटरव्यू की बात फाइनल हुई तो मैंने काफी सारे अपने सोशल साइट्स पे या जितने भी होते उनके ऑप्शन दिया कि मैं रेणुका से मिल रहा हूं, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो बताइए। तो काफी सारे लोगों के सवाल आए हैं और मैं चाहूंगा कि आप उन सवालों के जवाब दें। सबसे पहला सवाल है, एक मनोज राठी जी हैं हमारे, मुजफ्फरनगर के रहने वाले हैं।
क्या बात।
उन्होंने कहा है कि आप रेणुका से बस मेरे लिए यही सवाल है कि बावन गज का दामन गाना एक बार सुना दे। ये उनका <laughs> आप बस जनता जानना चाहती है, वो सबकी अपनी अपनी इच्छाएं हैं, तो प्लीज आप एक बार गाना बावन गज का दामन।
ये सवाल थोड़ी ना तो फरमाइश है। <laughs> जी। हम्म, मनोज राठी जी आपके लिए।
हाँ हाँ, मनोज राठी
हम्म। गांव में होवे गाज खुड़का जूती मड़कण आली पैरों छिड़ेगी बहुआ में तकरार जब मैं हवा की तरिया लहरूं, सोने की गुट्ठी गले में हार डालूंगी, बावन गज का दामन पैर मटक चलूंगी, बावन गज का दामन पैर मटक चलूंगी।
बहुत बढ़िया। और राठी जी, I hope आपकी फरमाइश जरूर पूरी हो गई होगी। दूसरा सवाल है रेणुका, ये सवाल है एक श्रद्धा पांडे हैं, उत्तराखंड से हैं, श्रीनगर की रहने वाली हैं।
जी। जी।
उनका ये मानना है कि जैसे काफी प्लेटफॉर्म पे आपकी स्ट्रगल हम लोगों ने काफी देखी है, उनका सवाल यह है कि आपको इस स्ट्रगल में अपने अलावा तीन लोगों कौन ऐसे हैं जिनको आप क्रेडिट देना चाहेंगे?
हम्म। सबसे पहले तो अ, देखो भाई तो है ही, वो तो सभी को पता है कि भाई, हाँ जी।
विक्की पवार, क्योंकि हम इतना सुन चुके हैं उनके बारे में।
और फिर उसके बाद तरुण भाई ने जो पहला मौका दिया था मुझे गाने का, अगर वो मुझे मौका नहीं देते, क्योंकि मुझसे गाना गाया नहीं जा रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहली बार आप कुछ भी चीज़ करते हो तो नहीं होती आपसे। आप, मैंने कभी स्टूडियो नहीं देखा था कि कैसे क्या होता है।
हम्म।
माइक पे जब खड़े होते हैं ना तो अच्छे अच्छे की हालत टाइट हो जाती है, और वो तो मेरा पहली बार का था, तो उन्होंने फिर भी मुझसे गवाया।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कोई और होता तो बोल देता नहीं नहीं कोई नहीं, दूसरों को बुलाओ।
हम्म हम्म हम्म।
सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि उन्होंने उन्होंने मुझ पे मतलब भरोसा किया, यकीन किया कि मैं गा सकती हूँ, तो उनका। और फिर उसके बाद संजीव सर, जिन्होंने ऊंची हवेली गाना हिट करवाया, अगर वो लिरिक्स नहीं लाते, जब वो लिरिक्स लेके आए तो मुझे, मैंने बोला मुझे अच्छे नहीं लग रहे लिरिक्स, <laughs> तो उन्होंने बोला नहीं नहीं आप गाओ तो गाना हिट होगा, ज़रूर होगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
मैंने कहा गा लेते हैं ठीक है, और वो हिट हो गया, वो आज 200 मिलियन हो गया है वो।
हम्म हम्म।
<coughs> उसी गाने से मेरी पहचान बनी थी कि हाँ रेणुका पंवार कोई है इंडस्ट्री में।
ऊंची हो।
फिर उसके बाद जो मुझे सबसे बड़ी अचीवमेंट मिली मुकेश जी भाई ने दी, तो मैं उनको भी क्रेडिट दे।
तीसरा सवाल, एक्चुअली हमने बड़ा कंपटीशन था रेणुका, पांच ही क्वेश्चन हमने लिए हैं इसमें।
हम्म।
तीसरा सवाल है हमारा, और ये सवाल पूछा है राजीव गुप्ता जी हैं हैदराबाद में, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने मुझे प्रेरित किया कि मैं आपके पास में जरूर जाऊं इंटरव्यू लेने के लिए।
जी।
उनका ये सवाल था कि आप अपने आप को हरियाणवी गानों तक ही सीमित रखेंगी या बॉलीवुड में भी गाने की इच्छा है, या मतलब मुकाम क्या चाहते हैं आप?
आपने भी पूछा कि आइडल कौन है, मैंने आपको बताया श्रेया घोषाल मैम, तो मुझे उन्हीं की ही तरह बनना है।
नहीं नहीं, हाँ, okay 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 okay,
और बॉलीवुड में तो मेरी कब से जाने की इच्छा है।
मतलब ये है आपकी इच्छा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि आप जल्दी से जल्दी मतलब हिंदी गानों में भी प्रवेश करें, ताकि जो आपकी मुराद है।
हिंदी, हिंदी भी करूँगी, पर हरियाणवी जो जिसने मुझे ये मुकाम दिया है उ, उस मुकाम को मैं कभी नहीं छोड़ूंगी।
हाँ हाँ, नहीं, ये आपके रूट्स हैं, जड़ हैं, इनको तो आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो राजीव जी, आपका ये मैंने सवाल लिया है और अब दूसरा सवाल है, ये है इतिका गोयल, मेरठ की रहने वाली हैं। इनका सवाल था, क्योंकि सब जानते हैं 52 गज का दामन आपका फेवरेट गाना है, सेकंड वन जो आप हमारे दर्शकों को गाने के, गा के सुनाएंगे।
हम्म। मैं अपनी पूरी जनता जो भी मुझे प्यार करती है, मैं उनको बस यही कहूँगी कि आपने पहला गाना तो बिलियन कर दिया है मेरा।
हम्म, हम्म। <laughs>
मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ कि chatak matak सॉन्ग वो भी अभी साढ़े छः सौ के भी पार हो चुका है, तो बस उसको भी जल्दी से बिलियन कर दीजिए तो मुझे बहुत
chatak matak और और सपना जी के साथ जो आपने बहुत अच्छा परफॉर्म, बहुत अच्छा गाना, तो वही प्लीज।
जी। ओ घाली आख्या में शाही रबिंदी माथे पे लाई, बहू सब कर दी गाम की फैल, मैं बन ठण के जब आई, वो सारे देवर जेठा के मैं गई खटक खटक, गज का घूंघट काढ़ चाली मैं तो मटक मटक, गज का घूंघट काढ़ चाली मैं तो मटक मटक।
बहुत अच्छे रेणुका, बहुत बढ़िया। और इतिका जी, आपका फरमाइश पूरी कर दी। अब हम अंतिम सवाल लेते हैं और ये सवाल है गोरखपुर की हैं पहल, उनका सवाल है, और जिनका सवाल है वो भी लगभग आपकी एज की हैं पहल, तो इसलिए उन्होंने सवाल किया है।
हम्म।
ये सवाल एक्चुअली मुझे लगता है आज तो नहीं, लेकिन आगे 4-5 साल बाद बड़ा इफेक्टिव रहेगा। उनका ये कहना है कि अभी तो नहीं, लेकिन जब आप 4-5 साल बाद कभी भी अपने जीवन साथी की तलाश करेंगी तो आप अपने होने <laughs> देखिए आप, क्योंकि ये रेणुका देखिए ये सवाल वैसे नहीं है, ये आपके कहीं ना कहीं घर वाले जो ये आपके जानने वाले हैं उनके लिए भी मददगार साबित होगा।
हम्म, मम्मी, मम्मी बो-, मम्मी बोलती रहती है हमेशा कि चली जाएगी अब तू ये।
अच्छा, पूछती रहती हैं।
मैंने कहा मम्मी मैं अभी नहीं जा रही, मैं भी आपके आपको बहुत परेशान करूँगी अभी।
<laughs>
हाँ नहीं तो मेरा सब मेरा ये कहना, ये सवाल जो है I think उनके लिए भी हेल्पफुल रहेगा।
हम्म।
तो अगर आपसे इस तरह से आप किस तरह का मतलब चाहती हैं कि आपका जीवन साथी हो?
अभी इतना मुझे सोचने का टाइम ही नहीं मिलता वैसे आप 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 बोल रहे हो तो सोचना पड़ेगा।
हाँ हाँ।
वैसे मैंने सारा काम मम्मी पापा के ऊपर ही छोड़ा हुआ है कि जैसा उनको अच्छा लगे वैसा ठीक है, क्योंकि माँ बाप कभी अपने बच्चों के बारे में गलत नहीं सोच सकते।
हाँ हाँ हाँ। चलिए, हो सकता है आपको ये लगे कि रेणुका ने इस सवाल का जवाब बड़ा डिप्लोमेटिक तरीके से दिया दिया है, लेकिन हाँ एग्जैक्टली, पर चलिए हमारी शुभकामनाएं आपके साथ में है।
बाकी फ्यूचर में कुछ नहीं पता क्या क्या होगा।
और पहल I hope आप भी समझ गए होंगे कि कुछ सवालों के जवाब ना दें तो अच्छा रहता है। <laughs> ये था हमारा दूसरा सेगमेंट जनता जानना चाहती है, और इसके साथ मुझे लगता है हमारे सबसे इंटरेस्टिंग राउंड यानी रैपिड फायर राउंड में हम एंट्री करते हैं। तो आइए अब आते हैं हम लोग अपने थर्ड राउंड यानी रैपिड फायर राउंड। रेणुका जी, इसमें आपसे सवाल मैं करूंगा, दस सवाल होंगे मेरे सवाल, और दस सवाल के आपको ज्यादा सोचना नहीं है, मतलब जो दिल में आ रहा है वो देने हैं।
हम्म। ठीक है।
आप जवाब दे सकती हैं, आप ना कर सकती हैं, या आप मतलब बोल देती हैं पास कर दीजिए। इसमें क्या है कि ये हमारी तरफ से इनाम है। अगर आप दस में से छह सवालों के जवाब दे देती हैं तो ये हमारी तरफ से आपको इनाम मिल जाएगा।
नहीं दिया मैं तो तब भी लूंगी। <laughs>
<laughs> तो शुरू करें। जो शुरू के पांच सवाल हैं वो थोड़ा आसान है, आपकी याददाश्त चेक करेंगे हम कि देखते हैं आप दे पाती हैं नहीं।
ठीक है।
ठीक है, आपको रेणुका पहला सवाल आपके लिए, आपको बताना है कि सिंगिंग के लिए कभी भी आपको बहुत सारे इनाम मिले होंगे, सबसे पहला इनाम कब मिला आपको?
सबसे पहला इनाम मिला था इधर ढूंढेड़ा के पास एक लाइव शो हुआ था, वहाँ मेरा पहला मुझे मिला था, एक ट्रॉफी मिली थी।
अच्छा अच्छा, ट्रॉफी मिली थी। चलिए बहुत अच्छे, बड़ा खूबसूरती के साथ आपने जवाब दिया। दूसरा सवाल आपसे है, आपको बताना है आपकी लाइफ में पहली दोस्त वो कौन थी, पहली फर्स्ट, कभी भी जो पहले आई है सबसे पहले, जिस जब से आप दोस्ती का मतलब समझे हो, फर्स्ट फ्रेंड कौन थी आपकी, याद है?
रानी और मुस्कान।
रानी और मुस्कान।
हाँ जी।
चलिए, कहाँ की रहने वाली है वो?
अ, मैं आपको बता दूं कि जब मैं छोटी थी, हम रेंट पे रहते थे, इधर पास में ही खेकड़ा में ही रहते थे।
हाँ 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 हाँ
तो वहाँ पड़ोस में जो बच्चे थे, सामने एक घर था, वो बचपन से जब जब से मैंने होश संभाला है तब से मेरी फ्रेंड है वो, रानी नाम है उसका।
हाँ हाँ संभाला है, तो अभी भी हैं वो?
उनकी शादी हो गई।
अरे वाह, चलिए रानी और मुस्कान जी।
रानी पड़ोस में रहती थी और मुस्कान जो है वो स्कूल में बनी थी।
हाँ, तो रानी और मुस्कान जी, अगर आप सोचें कि आप ये सोचते हैं कि सिर्फ निधि इसकी फ्रेंड है, ऐसा नहीं है। देखिए सबसे पहली आप ही हैं दोस्त। तो चलिए, आपने दो का बड़ा अच्छा सवाल दिया। तीसरा सवाल मेरा आपसे, एक तरह से आपकी मेमोरी चेक कर रहे हैं हम लोग, आपकी फर्स्ट परफॉर्मेंस कौन सी थी?
सिंगिंग के तौर पे?
अ, वही थी जो भी लाइव शो मैंने आपको बताया, वहीं पे मेरी पहली परफॉर्मेंस थी।
जो ढूंढेड़ा दिया, पहली परफॉर्मेंस थी आपकी।
हाँ जी।
अब है हमारा, आपने तीन सवालों के बड़े अच्छे जवाब दिए, चौथा सवाल रेणुका सोच समझ के जवाब देना, आपको कभी स्कूल में पनिशमेंट मिला है?
मिली है क्योंकि मैं पढ़ाई में इतनी बचपन में अच्छी नहीं थी।
अच्छा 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 अच्छा, तो पनिशमेंट मिला है आपको, चलिए कोई नहीं।
ऐसे भी मिला है कि सब बच्चे बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं आप आप खड़े हो जाओ, आप आप बातें क्यों कर रहे थे? क्योंकि मैंने आपको बताया बचपन में व- इस- अभी भी तक भी स्कूल में खूब गाने गाते थे। अगर टीचर को कहीं दिख जाता था कि ये तुम क्या कर रहे हो, गाना गाने आए हो यहाँ पे, <laughs> तो उस उसमें
हाँ हाँ हाँ, तो पनिशमेंट याद है, वो याद है क्या मिला था कि लड़कियों को बोलते थे कि हाथ खड़े हो जाओ, वो लड़कियों को मुर्गा तो I think हम ल...
कि खड़े खड़े हो जाओ। हाँ। नहीं, मुर्गा क्यों है?
<laughs> नहीं, मैं कह रहा हूँ मुर्गा तो सिर्फ हम लड़कों की किस्मत में है, लड़कियों को नॉर्मली हाथ ही ऐसे खड़े ये करते हैं।
हाथ खड़े कर सबने किया है, सबने किया।
हाँ। <laughs> चलिए पांचवा सवाल आपकी याददाश्त जानने के लिए है, 52 गज का दामन, क्या आपको याद है कि ये इस सॉन्ग की यूट्यूब पर रिलीज डेट कब थी?
हाँ जी, 2 अक्टूबर।
अरे वाह, बहुत बढ़िया रेणुका, बहुत अच्छे। मुझे लगा था कि शायद आदमी भूल जाता है, लेकिन याददाश्त अच्छी है आपकी। चलिए पांच सवाल के आप हो चुके हैं, इनाम के लिए आपको सिर्फ एक और सही जवाब देना है। मेरा सवाल जो है ये थोड़ा ट्रिकी हो जाता है रेणुका, यहां से ट्रिकी मतलब आप शायद को ये कहेंगे कि मैं किसका नाम लूं, क्या सोचूं, पर यही आपके लिए है। छठा सवाल है हमारा, घर वालों की नजरों में, स्पेशली मम्मी पापा की नजरों में, आप अच्छी बेटी ज्यादा है या अच्छे सिंगर, आपको क्या लगता है?
बेटी।
अच्छी बेटी है, सिंगर बाद में।
हम्म।
चलिए बहुत बढ़िया, बधाई हो, इनाम है, लेकिन ये हम आपको बाद में देंगे, पहले और सवाल आपसे पूछ लेते हैं।
अब क्या जरूरत है, अब तो इनाम मेरा हो गया, अब मैं गलत भी तो जाए।
<laughs> हाँ, ये ऑप्शन है आपके पास। सातवां सवाल आपसे ये, आप बहुत सारी सेलिब्रिटीज अब तक मिल चुके हैं, कोई ऐसी सेलिब्रिटी जिससे मिलने के लिए आप मतलब रात भर बेचैन रहे हो और अगले दिन तो उनसे मिलना है, उनसे मिलना है, या जिनसे मिलके बहुत ज्यादा खुशी हुई हो आपको?
हम्म। B Praak sir.
B Praak sir. अच्छा, आठवां सवाल आपसे, अगर आपको चॉइस दी जाए तो आप अपने नाम के पीछे या आगे क्या लगवाना चाहेंगी, बेस्ट हरियाणवी सिंगर या Bollywood singer?
Singer Renuka Panwar.
Okay, wow, ये मैं कहूंगा कि इसने खूबसूरती के साथ <laughs> जवाब दिया है इसका सवाल का, पर एनी how अच्छा है, बहुत बढ़िया। और हम चाहते हैं कि आप एक गायिका के तौर पे ही सब जानी जाएं, चाहे हरियाणवी हो, ये तो सब हमारे देखने का नजरिया है, क्योंकि हम लोग फिल्मी गाने भी सुनते हैं, हरियाणवी गाने भी सुनते हैं, ये बड़ा अच्छा।
बिल्कुल।
नौवां सवाल बड़ा ट्रिकी होने वाला है रेणुका, आपको बताना है आपके परिवार में मम्मी पापा, दो भाई भाभी और दो भतीजे, आप सबसे ज्यादा क्लोज किसके हैं?
भतीजे।
एक का नाम लेना है आपको।
पूरी फैमिली के।
नहीं नहीं, वो तो हम जानते हैं, लेकिन फिर भी एक का नाम अगर लेना चाहें तो।
<laughs>
क्लोज, ये तो होती है ना, आप कुछ बात ऐसी होती है किसी ना किसी से कुछ छुपाती होंगी, कोई तो होगा जिसको सब दिल के राज बता देती हैं।
मम्मी।
मम्मी, तो मम्मी आई थिंक इसके लिए राइट आंसर है, ठीक है। चलिए दसवां सवाल, और ये हमारे इस कार्यक्रम का अंतिम सवाल है, और तो आपके लिए, आपको क्या लगता है रेणुका, अगर भगवान ना करता कि आप सिंगर नहीं हो पाती, है ना, सबके एक ड्रीम होते हैं बचपन से जो देखते आए, आपको क्या लगता है अगर आप सिंगर नहीं होती तो किस प्रोफेशन में जाना पसंद करती?
मुझे पेंटिंग बहुत पसंद थी, मैंने बताया आपको, तो मैं वही करती।
ओके, चलिए बहुत बढ़िया, बधाई हो। और इसके साथ हमारी तरफ से रेणुका आपके लिए गिफ्ट, और I think हमें उम्मीद है कि जब जब आप इस गिफ्ट को देखेंगे तो आपको ये इंटरव्यू याद रहेगा और हम लोगों का ये कार्यक्रम याद रहेगा, ये रैपिड फायर राउंड याद रहेगा।
Thank you. बिल्कुल।
तो दर्शकों, ये था हमारा आज का कार्यक्रम दिल से विद कमल, जिसमें renuka panwar ने बड़ी ही बेबाकी के साथ और मैं कहता हूं दिल से सभी सवालों के जवाब दिए। रेणुका, लास्ट में हमारे सारे दर्शक हैं, आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कोई ऐसा क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
अ, मैंने तो बहुत सारी आपसे रिक्वेस्ट भी की थी, पूरी जनता से रिक्वेस्ट की थी कि दूसरा गाना भी बिलियन कर दीजिए बस।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
और बस यही है कि जितने भी मेरे सॉन्ग आते हैं सबको ढेर सारा प्यार दीजिए। अभी तक आपने यहाँ पहुँचाया है, बॉलीवुड में भी आप ही लेके जाओगे, तो ऐसी बस सपोर्ट करते रहे।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो देवियों सज्जनों, ये थे हमारा आज का कार्यक्रम दिल से, जिसमें दिल से विद कमल, जिसमें रेणुका थी। अगले कार्यक्रम में और अगले मेहमान होंगे। आई होप ये कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। अगर नहीं पसंद आया तो मैं माफी चाहता हूं। मैं उम्मीद करूंगा कि आगे और अच्छी तरह से बनाएं। अगर पसंद आया तो प्लीज आप कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना प्यार यूं ही बना के रखिए। धन्यवाद, नमस्कार।